सितंबर में मित्रों बृहस्पति देव, देवों के गुरु, देव गुरु बृहस्पति होने जा रहे हैं वक्री, यानी 4 सितंबर से लेकर 31 दिसंबर यानी 118 दिन बृहस्पति देव चलेंगे उल्टी चाल, सिंह राशि का बनाएंगे सिंहासन योग, यानी कि कहीं ना कहीं आपको जबरदस्त पावर सत्ता मिलने वाली इस, इस कार्यक्रम में इसके बारे में चर्चा करेंगे। जो सिंहासन योग सिंह राशि का बन रहा है उसके बारे में चर्चा करेंगे। और मित्रों सितंबर का महीना बड़ा ऐतिहासिक महीना रहने वाला है, यानी कि सितंबर के महीने में छह ग्रह वक्री होने जा रहे हैं, यानी कि बुध, गुरु, शुक्र और शनि वक्री और राहु केतु ऑलवेज वक्री, यानी ये सदा वक्री रहते हैं। तो कुल मिला के छह ग्रह वक्री होने जा रहे हैं। और ये जाता जाता साल, यानी ये जो चार महीने बचे हैं 118 दिन, कहीं ना कहीं सिंह राशि को कुछ देके जाने वाला है, क्योंकि अब जाते हुए चार महीने सिंहासन योग बन रहा है, यानी कि सब कुछ मिलेगा लौट के। चलिए इसके बारे में डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले सिंह राशि के हेल्थ के बारे में जान लेते हैं। तो हेल्थ के बारे में अगर चर्चा करें तो हेल्थ ये जो चार महीने आपकी अच्छी रहने वाली है, यानी कि बृहस्पति वक्री होने के कारण बृहस्पति आपके नवम भाव में वक्री हैं, याद रखिएगा इसका गोचर नवम भाव में आपके पड़ रहा है। तो 118 दिन देखा जाए आप कोई योगा करने वाले हैं, कोई जिम करने वाले हैं, क्योंकि नवम भाव जो होता है वो इंटरेस्ट का भी होता है। पंचम और नव, पंचम के स्वामी कौन है? बृहस्पति, और नवम में बैठे हैं। पंचम भाव बुद्धि और इंटरेस्ट का होता है, नवम भाव भाग्य का होता है। तो आप कोई ना कोई योगा, जिम या कोई साधना करने वाले हैं अपने को अच्छा बनाने के लिए, अपने को फिट करने के लिए, आप कोई ना कोई साधना या अध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ जाएगी। साथ ही साथ बृहस्पति की जो पंचम पंचम दृष्टि अगर देखा जाए तो आपकी ही राशि पे बैठी है, तो आप अपने को फिट बनाने में बड़ा ही योगदान देने वाले हैं, यानी कि आप एक रूटीन फॉलो करने वाले हैं। सुबह के पाँच से सात या आठ बजे तक आप कोई खेल खेलने वाले हैं, या फिर स्टेडियम ज्वाइन करने वाले हैं, या कुछ लोग अध्यात्म योग या कुछ लोग और कुछ ना कुछ मेडिटेशन करने वाले हैं। ऐसा योग इन चार महीने में आप करने वाले हैं और अपने मन अंदर आए हुए मनोविकार को दूर करने वाले हैं। ये पॉजिटिव बृहस्पति वक्री से होगा। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो देखा जाए धन भाव से अष्टम भाव में अगर देखा जाए, अष्टम के स्वामी हैं आपके बृहस्पति, और अष्टम के भाव के स्वामी जब वक्री हैं तो कहीं ना कहीं देखा जाए पुराना रुका हुआ, अष्टम भाव क्या होता है? हानि का भाव होता है, जो अटका हुआ, जो आपके जीवन में धन को अटका देता है, नुकसान देता है। तो अष्टम भाव जब भी वक्री होता है तो कहीं ना कहीं, और बृहस्पति जब वक्री होता है तो कहीं ना कहीं जो आपका हानि वाला या मरा हुआ पैसा था उसका चार महीने में कुछ रिकवरी, कुछ हिस्सा आपको मिल सकता है। डूबा हुआ धन आपका वापस आ सकता है। कोई धन लेके भाग गया है, पता ही नहीं है। तो ये जो चार महीने उसमें आपको पता लगेगा। और ऐसा नहीं कहते कि पूरा ही आपका रिकवर होगा, कुछ प्रतिशत आपकी रिकवरी मिलेगी डूबे हुए धन की। साथ ही साथ देखा जाए तो लोन आपको अप्रूव हो सकता है, कुछ लोग लोन चाहते होंगे, लोन के लिए अप्लाई किया होगा तो यहाँ पर आपको लोन मिल जाएगा, या फिर आपको सरकारी योजना में अप्लाई करने से कुछ लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ देखा जाए तो जान पहचान वाले व्यक्ति से आपको कोई आर्थिक सहायता मिल सकती है या आर्थिक धन मिल सकता है, ताकि आपकी जो आर्थिक स्थिति जो जो कमज़ोर हो गई है वो थोड़ी नॉर्मल हो जाए। तो आपके जान पहचान वाले, आपके यार मित्र दोस्त आपकी हेल्प करने वाले हैं। साथ ही साथ अष्टम भाव दो नंबर के पैसे का भी होता है, तो कहीं ना कहीं दो नंबर के पैसे कमाने का मौका भी आपको मिलेगा। तो कुल मिला के धन की स्थिति पहले से चार महीने में काफ़ी अच्छी होगी, काफ़ी रिकवर होगी। साथ ही साथ करियर के बारे में बात करें तो करियर में तो भाई आपका ज़बरदस्त सिंहासन योग बन रहा है। और सिंहासन योग जब मिलता है जब नौवां, दसवां और ग्यारहवां भाव पावरफुल होता है। यहाँ पर आपका नौवां भाव पावरफुल हो रहा है, बृहस्पति नौवे में बैठे हैं आपकी राशि से, यानी मेष राशि में गोचर है और वहाँ पर वक्री हो गए हैं, तो इससे आपका चार महीने सिंहासन योग बनेगा, यानी कि बड़ी पोजीशन आपको मिल सकती है, बड़ी दावेदारी आपकी हो सकती है या बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, बड़ी डील आपको मिल सकती है। साथ ही साथ जो स्टूडेंट हैं, जो विद्यार्थी हैं, तो कहीं ना कहीं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनको अच्छे अंक मिलेंगे, यानी बड़ी पोजीशन आपको गवर्नमेंट जॉब में मिल सकती है। सिंहासन योग का सिंह राशि वाले जातक और जातिकाओं को सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त लाभ मिलने वाला है। अब बात करें रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए ये जो वक्री है बहुत अच्छा नहीं है। पार्टनर से बड़े वाद विवाद आपके रहने वाले हैं। हो सकता है पार्टनर से रूठना मनाना चलता ही रहेगा इन चार महीने में, 118 दिन में, यानी 118 दिन दाम्पत्य जीवन आपका थोड़ा अस्त व्यस्त रहेगा। बृहस्पति की जो दृष्टि है पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि के बारे में बात करें तो पांचवी दृष्टि तो आपकी राशि में जो हेल्थ को ठीक करेगी, और सातवीं दृष्टि तृतीय भाव में। तृतीय भाव का मतलब ये होगा अगर आपका वीजा का कोई काम अटका है या विदेश जाना चाहते हैं, आपने अप्लाई किया हुआ है या विदेश में रह रहे हैं, तो आपके रुके हुए काम बन सकते हैं। ये चार महीने 118 दिन करीबन करीबन आपके विदेश संबंधी काम के लिए भी लाभकारी है। साथ ही साथ जो नौवीं दृष्टि है वो आपके पंचम भाव में है, यानी कि यदि आपकी नई शादी हुई है और आप सिंह राशि के हैं और संतान नहीं हो रही, तो संतान संबंधी गुड न्यूज़ इन चार महीने में सुनाई देगी। और संतान के लिए प्रयास रहते हैं, कोई प्रोसीजर करा रखा है कि संतान हो जाए, कोई मेडिकल प्रोसीजर करा रखा है, तो यहाँ पर आपको ये जो पाँच महीने चार महीने इसमें सक्सेसफुल रेशो आपका बढ़ जाता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो सिंह राशि के लिए बृहस्पति का जो वक्री का जो गोचर है वो बड़ा लाभकारी रहने वाला है। ये तो मित्रों जनरल प्रेडिक्शन है। अगर आपको अपने बारे में एक्यूरेट जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine ये जो मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, बेझिझक देश विदेश में बैठे हैं आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोनिक एटलीस्ट एक राय ले ले, एक कान से इसको भी सुने जो मैं बता रहा हूँ, और एक इसको कंफर्म करने के लिए कि आपकी कुंडली में भी यही घटित हो रहा है, इसके लिए एक बार हल्की सी अपनी कुंडली भी चेक करा लें। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।